हेलो फ्रेंड्स, आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम सूजी का पुआ बनाएंगे। इसको हम फूलने दे दिए थे सुबह में ही, हो गया होगा चार घंटा, क्योंकि पिसा हुआ नहीं था तो खड़ा ही था रवा, तो हम फूलने दे दिए थे उसको, क्योंकि अच्छे से पेस्ट इसका बनना चाहिए बैटर, ज़्यादा फुलाना होता है इसीलिए। बहुत अच्छे से फूल गया है। हम पहले इसको फेंट लेते हैं, तब हम चीनी डालेंगे, नहीं तो दानादार होता है तो तेल में जाते ही फैल जाता है पुआ, और ऐसे अच्छे से फेंट देने से नहीं, कभी नहीं फैलेगा। टेस्ट अनुसार अपना चीनी देख लीजिएगा, हमको जितना सा चाहिए था हम डाल दिए इसमें। थोड़ा थोड़ा दूध करके ऐसे जितना इसमें लगेगा हम डालते जाएंगे। एक ही बार नहीं डालना है क्योंकि हो सकता है पतला हो जाए, और ये बैटर गाढ़ा और ना ही पतला चाहिए। चीनी को घुलने तक इसको अच्छे से फेंट लेते हैं। थोड़ा सा सौंफ डाल देते हैं और ड्राई फ्रूट है उसको भी हम डाल देंगे अभी ही, क्योंकि जब मिलाएंगे तो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। फूल तब पुआ को फूलने में कोई दिक्कत नहीं होगा, नहीं तो ऐसे खड़ा खड़ा ऊपर से डाल देंगे तो और तुरंत तेल में डालेंगे तो पुआ फट फट जाता है। थोड़ा सा और दूध डाल दिए और अच्छे से मिला देते हैं और फिर रख देते हैं थोड़ा देर के लिए इसको रेस्ट में। उसके बाद हम दूसरा प्रोसेस उधर कर लेते हैं। तेल गर्म होने के लिए दे देंगे। कुछ देर ऐसे ही चला दिए। चीनी भी पूरी तरह से गल गया है। अब इसको थोड़ा देर के लिए रख देते हैं और गैस को कर लेते हैं ऑन, और तेल भी गर्म हो गया है। और हम चेक कर लेते हैं एक बार देख कर देकर एक पुआ। इसमें थोड़ा सा आप दूध और भी लगेगा लगता है, आप इस टाइम भी डाल सकते हैं अगर आपको लगे कि ठीक नहीं बन रहा है तो दूध डाल के ठीक से कर सकते हैं। एक ये भी तरीका है चेक करने का, सही बैटर बनाने का। अगर आप नए हैं, फर्स्ट बार बना रहे हैं तो ऐसे आप कर सकते हैं। हम भी चेक करके दी देखे तो ठीक नहीं था, फिर हम डाले थोड़ा सा दूध, तब ठीक हो गया और एकदम फूला फूला और बहुत ही अच्छा बनेगा malpua.
और अलग से चीनी का घोल बनाने का कोई ज़रूरत नहीं है, आप झटपट और ऐसे बना सकते हैं आसान तरीके से। एक वो प्रोसेस होता है कि इसमें चीनी नहीं डालते हैं और अलग से उसका रस बना के और फिर उसमें पुआ को डुबाते हैं या तो ऊपर से डालते हैं, उससे ये आसान है और टेस्ट वही रहता है, कोई फ़र्क नहीं होता है। देखिएगा अभी सारा पुआ जो है ना एकदम फूलते जाएगा, बहुत ही अच्छा होगा। कोई भी बना सकते हैं। थोड़ा सा उलट पुलट कर दे देते हैं और होता है इसको थोड़ा सा तेज़ लौ पे देना होता है शुरुआत में, उसके बाद धीरे धीरे कम कर दीजिए। जब देखें कि एक साइड अच्छे से सिका गया तब उसके बाद, नहीं तो थोड़ा सा भी कम लो होता है तो कम फूलता है। और अंदर में जो हो जाता है गद्दा टाइप का वो भी नहीं होगा एकदम। देखिएगा हम दिखाते हैं आपको बना के, बहुत ही अच्छा बनेगा। आप चाहें तो इसको दाब के भी तेल निकाल सकते हैं, वैसे ज़्यादा नहीं रहता है, जब फूल जाता है तो उसमें ज़्यादा तेल नहीं फंसता है। यही होली special है और होली पे <laughs> इसके बिना कुछ सब कुछ अधूरा रहता है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और चैनल चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, और लाइक भी कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, बताइएगा ट्राई करके। हो गया है रेडी पुआ, देखिए कितने अच्छे तरीके से पक गया है और एकदम से सॉफ्ट है, नरम। आपको दिखाते हैं दोनों साइड से, देखिए कितना पतला है और अंदर तो जालीदार बहुत ही अच्छे से है। देखिए ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ट्राई करके हमको कमेंट करके बताइएगा कैसा बना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, अपना ख्याल रखिएगा।